गुड मॉर्निंग आइए देखते हैं JEE MAIN से रिलेटेड सम इंटीग्रेशन का। इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले हम इसको आई मान लेते हैं। तो जब भी ऐसे टेन इनवर्स देगा तो हम लोग tan inverse x minus y one plus x into y ये फॉर्मूला पे ब्रेक करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे जीरो टू वन ये रहने देते हैं टेन इनवर्स। ऊपर वाले को हमको ब्रेक करना है तो यहाँ पे जो दिया है यहाँ से पता चलेगा कि क्या होता है। तो वन प्लस यहाँ से हमने x common ले लिया तो बच गया वन माइनस एक्स। अब इसको इस तरह से ऊपर में लिखना है, ऐड या सब्ट्रैक्ट करके ये आ जाए। तो यहाँ से मेरे को सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा x minus one minus x. अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो टू एक्स माइनस वन आ जाएगा और यहाँ से दो पार्ट मिल गया एक्स इंटू वाई, और ये प्लस है तो इसका मतलब ऑटोमेटिक यहाँ पे माइनस होगा। ये चीज़ समझना पड़ेगा। अब इसके बाद क्या करते हैं, अब ये फॉर्मूला हो गया tan inverse x minus y one plus x into y. तो इसको दो भागों में तोड़ देंगे, टू पार्ट्स में ब्रेक कर देंगे। ये हो गया पहला पार्ट्स और नेगेटिव देके, और यहाँ पे हो गया दूसरा पार्ट्स। दो पार्ट्स में हमने इसको क्या किया, ब्रेक कर दिया और इसको भी आई मान रखा है। अब हम क्या करेंगे, एक रूल होता है कि यहाँ पे x को रिप्लेस करके वन माइनस एक्स लिखेंगे। Actually this plus this minus x होता है, तो ये जीरो है तो जीरो नहीं लिखे, zero to one tan tan inverse x की जगह पे लिखेंगे वन माइनस एक्स, फिर यहाँ पे zero to one tan inverse, ठीक है, वन, फिर यहाँ पे x की जगह पे लिखेंगे वन माइनस एक्स और डी एक्स। तो ये हो गया जीरो टू वन, ये हो गया tan inverse one minus x और डी एक्स, ये भी हो गया zero to one tan inverse. इसको अगर सॉल्व करेंगे वन वन कट जाएगा, माइनस माइनस प्लस आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि इसके आगे पॉजिटिव है, यहाँ पे इसके आगे नेगेटिव है, तो इसको आगे लिखेंगे, इसको पीछे, और नेगेटिव कॉमन ले ले रहे हैं। तो यहाँ पे हम नेगेटिव कॉमन ले ले रहे हैं, zero to one tan inverse x और डी एक्स माइनस, अब ये प्लस है तो यहाँ पे माइनस हो गया, फिर zero to one tan inverse one minus x और डी एक्स ब्रैकेट बंद, सबके आगे नेगेटिव हो गया। तो हमने इसको क्या मान रखा है, इस पूरे को हमने आई मान रखा है, तो इसका मतलब माइनस, और इसको पूरा हटा के क्या लिख देंगे, यहाँ पे आई लिख देंगे। अब ये माइनस आई इधर चला जाएगा, आई प्लस आई, इधर कुछ नहीं होगा, two i equal to zero हो गया, तो i equal to zero by two मतलब जीरो हो गया। तो इस तरीके से हम लोग सम को सॉल्व कर सकते हैं। मेन शुरुआत यहाँ से होता है कि ये दो पार्ट्स में ब्रेक करना है, पॉजिटिव है तो ठीक उसका उल्टा नेगेटिव लिखना है, इसके बाद बनाते चले जाएंगे, आ जाएगा। तो स्टार्टिंग का अप्रोच सही होना चाहिए। Thank you for watching my video. मिलते हैं कल एक नए टॉपिक के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। Be good and do good.